Hello friends, welcome to our channel. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे ऊष्मा और ताप चैप्टर के Heat and Temperature के 200 प्लस MCQ questions का ये जो है part- 02 है। part- 1 हम लोग पिछले वीडियो में हम लोग डिस्कस कर लिए थे, जिसमें 1 से लेके 56 क्वेश्चंस वहाँ पे कवर किए थे और आज हम लोग इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। PDF video के डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दिया गया है, आप वहाँ से जाइए और डाउनलोड कर लीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं। ये जो है 57 है, 1 से लेके 56 हम लोग पिछले वीडियो में कंप्लीट कर लिए थे और हम लोग इसको 4 part में कवर करेंगे और ये जो आज का हमारा है ये part- 02 है। 57 नंबर क्वेश्चन है, विद्युत केतली में पानी गर्म क्यों होता है, किसके कारण? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, संवहन के कारण। विद्युत केतली में पानी गर्म होता है संवहन के कारण। संवहन मतलब होता है कन्वेक्शन। कभी कभी इंग्लिश में दिया रहता है हिंदी के स्थान पे। संवहन मतलब कन्वेक्शन। कन्वेक्शन के कारण विद्युत केतली में पानी गर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर निम्नलिखित में से किस प्रकार के संचार माध्यम से आती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, विकिरण के कारण। सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर विकिरण से संचार माध्यम से आती है। विकिरण इसका सही उत्तर होगा। विकिरण का इंग्लिश होता है रेडिएशन। विकिरण का इंग्लिश है रेडिएशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें मैक्सिमम जो क्वेश्चन है वो डायरेक्ट याद करने वाले हैं। ऊष्मा के स्थानांतरण की किस विधि में माध्यम आवश्यक नहीं है? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी, विकिरण विधि में। ऊष्मा की स्थानांतरण की विकिरण की विधि में माध्यम आवश्यक नहीं है, मतलब हो गया रेडिएशन। रेडिएशन के समय में माध्यम की जरूरत नहीं है। और ये जो है चालन, कंडक्शन और कन्वेक्शन, संवहन, इसमें माध्यम की आवश्यक होती है। यहाँ पे नहीं का बात बोला है तो विकिरण में केवल। देखिए इसका PDF के लिए हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे इसका लिंक दे दिया गया है, आप वहां से जाइए और इसका PDF download कर लीजिए। और हमारा WhatsApp group है, किसी भी अपडेट या PDF के लिए 8622904250 आप इसको ज्वाइन कीजिए या मैसेज कीजिए। हमारा टेलीग्राम चैनल है MG Manish Guru करके, इसको आप ज्वाइन कीजिए। और हमारा फेसबुक पेज है MG Manish Guru करके, आप इसको लाइक कीजिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ऊष्मा संचरण की वह विधि जिसमें माध्यम के कण गति नहीं करते हैं कौन सी है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी। सेम क्वेश्चन है विकिरण के कारण, बस क्वेश्चन को हर एग्जाम में क्वेश्चन को अलग अलग तरीके से बदल दिया जाता है, वही दिया गया है। इसका सही उत्तर होगा विकिरण। ऊष्मा संचरण की वह विधि जिसमें माध्यम के कण गति नहीं करती है, ये क्या है? विकिरण।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये जो है क्वेश्चन सब है कंप्लीट based on N.C.E.R.T, NCERT पे बेस्ड है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे ये आधारित है, जो कि जितने भी ये Railway, SSC, BPSC, JPSC, Bihar SI जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उस पे बेस्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक क्या है? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, चांदी जो है ये ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित द्रवों में कौन सा ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है? इसका सही उत्तर ऑप्शन ए, पारा। ये ऑप्शन वाइज समझना है। देखिए सबसे अच्छा ऊष्मा का चालक इसमें बताना है, पारा, पानी, ईथर, बेंजीन। तो इसका ये चारों ऑप्शन में जो होगा पारा मतलब मरकरी, और ये चारों ऑप्शन में ऊपर वाला क्वेश्चन में इस ये चारों में चांदी जो है ये सबसे अच्छा चालक है। ये सब डायरेक्ट क्वेश्चन है और एग्जाम बेस्ड में क्वेश्चन है। ये अभी रिसेंटली जो हुआ था RRB group D, RRB group D में ये पूछा गया था और ये SSC के एग्जाम में, ये हर एग्जाम में लगभग ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी राशि मूल्य राशि नहीं है? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, आयतन जो है ये मूल राशि नहीं है, और ये जो तीनों है विद्युत धारा, द्रव्यमान और पदार्थ की मात्रा, ये जो है ये मूल राशि के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन, एक गैस के रुद्रोम दबाव के दौरान उसका तापक्रम क्या हो जाता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, बढ़ता है। एक गैस की रुद्धोष्म दबाव के दौरान उसका तापक्रम बढ़ता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, परम शून्य वह ताप है जिस पर क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन ए, आणविक गति रुक जाती है। परम ताप पर आणविक जो गति है वो रुक जाती है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य विकिरण का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म कर देती है? इसका सही उत्तर ऑप्शन बी, अवरक्त किरण। सूर्य विकिरण का अवरक्त किरण जो है वो सोलर कुकर को गर्म कर देती है। धूप से, ये जो क्वेश्चन है ये BPSC में पूछे गए थे, BPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में ये पूछे गए हैं। धूप से बचने के लिए छाते में रंग संयोजन निम्न में से कौन सा सबसे उचित है? ये भी सब रिपीटेड क्वेश्चन है। इसका सही उत्तर ऑप्शन ए, ऊपर काला और नीचे सफेद। ऊपर काला होना चाहिए और नीचे सफेद। धूप से बचने के लिए छाते में रंग संयोजन का जो है सबसे उचित है ऊपर काला और नीचे सफेद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चांदी की ऊष्मीय तांबे की ऊष्मीय चालकता की अपेक्षा क्या होती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, अधिक होती है। चांदी की ऊष्मीय तांबे की ऊष्मीय चालकता की अपेक्षा अधिक होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो है ये बोलोमीटर, बोलोमीटर एक यंत्र है जो क्या मापता है? इसका सही उत्तर ऑप्शन बी, ऊष्मीय विकिरण। बोलोमीटर जो है, बोलोमीटर यह क्या मापता है? ऊष्मीय विकिरण। एक टेबल पंखे को बंद कमरे में चलाने पर कमरे की हवा क्या हो जाएगी? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, गर्म होगी। एक टेबल पंखे को बंद कमरे में चलाने पर कमरे की हवा गर्म हो जाएगी। अगला क्वेश्चन 71, निम्नलिखित में कौन ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी, समुद्र का पानी। समुद्र का पानी जो है ये चारों ऑप्शन में से ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है। अगला क्वेश्चन, आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? इसका सही उत्तर ऑप्शन बी, क्या कहलाता है? संवहन। क्या होगा? आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण जो है यह संवहन कहलाता है। और संवहन का इंग्लिश क्या होगा? कन्वेक्शन। कन्वेक्शन। कभी कभी हिंदी के स्थान पे इंग्लिश भी लिखा जाता है, इसलिए इसको भी ध्यान दीजिएगा। अगला है, विकिरण द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण मुख्य रूप से निर्भर किस पे करता है? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, चारों पे, इसके तापमान पे, पिंड की प्रकृति पर और इसकी पृष्ठ के विस्तार एवं प्रकार पर, तीनों पे ये निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन, काले वस्त्रों मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल क्यों होते हैं? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, उनके पास जो भी प्रकाश पहुंचता है इसे वे परावर्तित करते हैं। काले वस्त्रों मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल होता है क्योंकि उनके पास जो भी प्रकाश पहुंचते हैं इसे वे परावर्तित करते हैं। ये भी क्वेश्चन जो है ये रिसेंटली SSC में पूछे गए हैं, 3 से 4 बार SSC के एग्जाम में पूछे गए हैं। ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म होती है क्योंकि वे क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, ताप के अच्छे शोधक होते हैं। ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म होती है क्योंकि वे ताप के टेम्परेचर के अच्छे शोधक होते हैं। 76 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा अधिक उबालक पैदा होती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, भाप के द्वारा, स्टीम। स्टीम के द्वारा अधिक उबालक पैदा होती है, भाप। अगला क्वेश्चन है, अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं, यह नियम जो है यह किसका है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, किरचॉफ का यह नियम है, अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं। यह नियम जो है यह किरचॉफ्स का नियम है, किरचॉफ्स लॉ। अगला क्वेश्चन है, थर्मस फ्लास्क के आविष्कारक कौन है? किसका बताना है? तो थर्मस फ्लास्क, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, डिवार। डिवार जो है ये थर्मस फ्लक्स के आविष्कारक है और थर्मस फ्लक्स को कभी कभी इस टाइप से भी लिखा जाता है, थर्मस फ्लस्क। अगला क्वेश्चन, इसको डिवार इसके आविष्कारक है। किसी वस्तु के ठेडे होने की दर, ये शायद प्रिंटिंग मिस्टेक है यहाँ पे, किसी वस्तु के, इसका क्या होगा यहाँ पे ठंडे, किसी वस्तु के ठंडे होने की दर वस्तु तथा उसके चारों ओर के माध्यम की तापांतर के अनुक्रमानुपाती होती है। यह नियम किसका है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, न्यूटन की शीतलन नियम। न्यूटन की शीतलन नियम के अनुसार किसी वस्तु के ठंडे होने की दर वस्तु तथा उसके चारों ओर के माध्यम की तापांतरण के अनुक्रमानुपाती होती है, न्यूटन का शीतलन के नियम के अनुसार। जो भी एक दो प्रिंटिंग मिस्टेक या टाइपिंग मिस्टेक होगा उसको आप लोग करेक्शन कर लीजिएगा PDF में भी। अगला क्वेश्चन, न्यूटन का शीतलन नियम लागू होता है जब, कब होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन ए, ताप में अंतर बहुत ज्यादा न हो तब। जब ताप में बहुत ज्यादा जब अंतर न हो तब न्यूटन का शीतलन नियम लागू होता है। अगला क्वेश्चन, थर्मस फ्लस्क में ऊष्मा का क्षय रोका जा सकता है किससे? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, चालन, संवहन व विकिरण, तीनों से। क्या होगा? कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन, तीनों से थर्मस फ्लक्स में ऊष्मा का क्षय को रोका जा सकता है। 82 नंबर क्वेश्चन है, दिन के समय पृथ्वी समुद्र के जल की अपेक्षा बहुत जल्दी गर्म हो जाती है क्योंकि? इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी, जल की विशिष्ट ऊष्माधारिता काफी अधिक होती है। जल की जो है विशिष्ट ऊष्माधारिता जो है ये काफी अधिक होती है। दिन के समय पृथ्वी समुद्र के जल की अपेक्षा बहुत जल्दी गर्म हो जाती है क्योंकि जल की विशिष्ट ऊष्माधारिता काफी अधिक होती है, मैक्सिमम। अगला क्वेश्चन है, मोटर गाड़ी के रेडिएटर को ठंडा करने के लिए पानी का व्यवहार किया जाता है क्योंकि? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, पानी की विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है। इसको हम लोग प्रैक्टिकली भी देखते हैं कि मोटर गाड़ी के रेडिएटर को ठंडा करने के लिए पानी का व्यवहार किया जाता है क्योंकि पानी की विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है। 84 को नंबर क्वेश्चन है, निम्न तापी इंजनों क्रायोजेनिक्स इंजन का अनुप्रयोग होती है किसके लिए? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी, रॉकेट प्रौद्योगिकी में। किसमें होती है? रॉकेट प्रौद्योगिकी में। जो क्रायोजेनिक्स इंजन हैं इनका अनुप्रयोग होती है रॉकेट की प्रौद्योगिकी में। अगला क्वेश्चन, ऊर्ध्वपातन मतलब होता है इसका सब्लिमेट पदार्थ क्या है? चारों ऑप्शन में बताना है कौन कौन सा है ऊर्ध्वपातन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, सभी, उपयुक्त सभी। कपूर भी है, नेप्थलीन भी है और अमोनियम क्लोराइड भी है। ये भी क्वेश्चंस बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, बहुत बार एग्जाम में ये भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि बताना है सब्लिमेट ऊर्ध्वपातन, कपूर भी है, नेप्थलीन भी, अमोनियम क्लोराइड भी है। अगला क्वेश्चन, जिस ताप पर कोई ठोस पदार्थ ऊष्मा पाकर द्रव में परिवर्तित होता है क्या कहलाता है? इसका सही उत्तर ऑप्शन बी, गलनांक कहलाता है। क्या कहलाता है? गलनांक। जिस ताप पर कोई ठोस पदार्थ ऊष्मा पाकर द्रव में परिवर्तित होता है उसे हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं? गलनांक। इसी को कहते हैं मेल्टिंग पॉइंट। अगला क्वेश्चन, जिस ताप पर कोई द्रव ऊष्मा पाकर वाष्प में बदलता है क्या कहलाता है? ये जो है 87 नंबर क्वेश्चन है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, कथनांक कहलाता है। जिस ताप पर कोई द्रव ऊष्मा पाकर वाष्प में बदलता है तो वह कहलाता है कथनांक। इसी को हम लोग कहते हैं बॉइलिंग पॉइंट। क्या कहते हैं? बॉइलिंग पॉइंट, कथनांक कहते हैं। जब हम लोग वाष्प में तो क्या कहलाएगा? कथनांक। और जब इसको हम लोग द्रव में परिवर्तित करते हैं तो ये कहलाएगा गलनांक, मेल्टिंग पॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध पदार्थ में कोई अन्य पदार्थ मिला देने पर उसके गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, घट जाता है। शुद्ध पदार्थ में कोई अन्य पदार्थ मिला देने पर उसके गलनांक जो है वह घट जाता है। अगला क्वेश्चन है, मिश्र धातुओं के गलनांक उनके अव्ययी धातुओं की अपेक्षा क्या होती है? इसका सही उत्तर ऑप्शन ए, निम्न होती है। मिश्र धातुओं की गलनांक जो है मतलब मेल्टिंग पॉइंट उनके अव्यय धातुओं की अपेक्षा निम्न होती है, मतलब कम होती है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ऊष्मा का यूनिट नहीं है? ऊष्मा का यूनिट बताना है। सबसे पहले देखिए कि ऊष्मा का यूनिट कौन कौन सा है। ऊष्मा का यूनिट इसमें क्या बता, कौन सा ऊष्मा का यूनिट है बताना है। अच्छा, ऊष्मा का यूनिट तो ये तो डायरेक्ट है, ओम जो है यह नहीं है, एम्पियर भी नहीं है और वोल्ट भी नहीं है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, जूल जो है ये ऊष्मा का यूनिट है। अगला क्वेश्चन, बर्फ का गलनांक बिंदु क्या है? गलनांक के लिए यहाँ पे गलनांक मतलब क्या होगा? मेल्टिंग पॉइंट। किसका बताना है? बर्फ का। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए 273 केल्विन। बर्फ का जो है ये गलनांक बिंदु है 273 केल्विन, मेल्टिंग पॉइंट। और पानी का कथनांक, पानी का कथनांक मतलब हो गया कि बॉइलिंग पॉइंट, ये क्या होगा? इसको फ़ारेनहाइट में बताना है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 212 डिग्री फ़ारेनहाइट। ये क्या हो गया? ये हो गया बॉइलिंग पॉइंट। कथनांक मतलब हो गया बॉइलिंग पॉइंट 212 डिग्री फ़ारेनहाइट। अगला क्वेश्चन है, जिस तापमान पर तरल अपनी तरल अवस्था से ठोस अवस्था में परिवर्तित होता है उसे क्या कहा जाता है? इसका सही उत्तर ऑप्शन बी, क्या कहा जाता है? तो हिमांक बिंदु कहा जाता है। जिस तापमान पर तरल अपनी तरल अवस्था से ठोस अवस्था में परिवर्तित होता है उसे हिमांकु बिंदु कहते हैं, हिमांकु बिंदु। 94 नंबर क्वेश्चन है, हिमीकरण मतलब फ्रीजिंग जो है, इसको फ्रीजिंग भी कहते हैं, तापमान पर पानी के पाइप फट जाते हैं, ऐसा किसके कारण होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, क्या होगा? एक्सपेंशन के कारण। एक्सपेंशन ये इंग्लिश वर्ड है। एक्सपेंशन के कारण जो होता है, जो हिमीकरण फ्रीजिंग तापमान पर पानी के पाइप जो है वो फट जाते हैं, ऐसा जो कारण है ये होगा एक्सपेंशन के कारण। अगला क्वेश्चन है, एक्सपेंशन जो है ये इंग्लिश वर्ड है, इसलिए बोल रहे थे कि कहीं कहीं इंग्लिश वर्ड भी लिखा रहता है, एक्सपेंशन। अगला क्वेश्चन जो है, पानी का क्वथनांक बिंदु केल्विन पैमाने पे क्या होगा? केल्विन के पैमाने पे इसको बताना है, पानी का क्वथनांक बिंदु बॉइलिंग पॉइंट। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 373 केल्विन, 373 केल्विन। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन ऊष्मा का मात्रक नहीं है? ऊष्मा का मात्रक इसमें नहीं है बताना है। तो पहले देख लेते हैं कि कौन कौन सा ऊष्मा का मात्रक होता है। इसका सही उत्तर है, सही उत्तर से पहले देखते हैं जो कैलोरी जो है, ये जो है ऊष्मा का मात्रक नहीं है, कैलोरी। और उसके बाद किलो कैलोरी ये भी ऊष्मा का मात्रक नहीं है, और जूल जो है यह भी नहीं है। डिग्री सेल्सियस जो है ये है ऊष्मा का मात्रक। अच्छा, ऊष्मा का मात्रक नहीं है बताना है, सॉरी। तो इसमें कौन सा नहीं है? ये तीनों तो है। कैलोरी जो है ये ऊष्मा का मात्रक है, और किलो कैलोरी है ये भी ऊष्मा का मात्रक है, और जूल जो है ये भी ऊष्मा का मात्रक है, और डिग्री सेल्सियस या नहीं है, इसमें नहीं है बताना है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, डिग्री सेल्सियस जो है यह ऊष्मा का मात्रक नहीं है। डिग्री सेल्सियस, इसको रिपीट कीजिएगा आप लोग, डिग्री सेल्सियस जो है यह ऊष्मा का मात्रक नहीं है। तापमान का SI मात्रक क्या है? ताप का बताना है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, केल्विन जो है SI मात्रक है, SI मात्रक है केल्विन। अगला क्वेश्चन, 1 किलो कैलोरी ऊष्मा का मान क्या होता है 1 किलो कैलोरी में? तो इसका सही उत्तर option C, option number C, 4.2 into 10 to the power 2 joule, 4.2 into 10 to the power 2 joule जो है यह 1 किलो कैलोरी ऊष्मा का मान होता है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिट्टी के बने घड़े में भरा जल ठंडा हो जाता है क्योंकि, इसका कारण क्या है? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी, घड़े के छिद्रों से जल बाहर आकर वाष्पित होता है। क्या कारण है? मिट्टी के बने घड़े में भरा जल ठंडा हो जाता है क्योंकि घड़े के छिद्रों से जल बाहर आकर वाष्पित हो जाता है। अगला क्वेश्चन है 100 नंबर क्वेश्चन, बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक क्या होगा? मेल्टिंग पॉइंट, अगर बर्फ पे हम लोग प्रेशर दाब बढ़ाएंगे तो क्या होगा? इसका सही उत्तर ऑप्शन ए, इसका सही उत्तर है कि घट जाएगा। बर्फ पे जब दाब बढ़ाएंगे तो उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है, गलनांक जो है वह घट जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जैसे यहाँ पे एक बर्फ का एक ये ले लिए, अगर इसमें हम लोग एक दाब बनाएंगे, प्रेशर देंगे, तो इसका मेल्टिंग पॉइंट जो है, मेल्टिंग पॉइंट ये घट जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। ठोस से द्रव में पदार्थ के अवस्था परिवर्तित को क्या कहते हैं? ठोस से द्रव, सॉलिड से लिक्विड में। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, गलन। ठोस से द्रव में पदार्थ के अवस्था परिवर्तित को गलन कहते हैं। अगला क्वेश्चन, किस विधि से ऊष्मा स्थानांतरण को न्यूनतम करने के लिए थर्मस फ्लक्स की दीवारों पर कलाई की जाती है? पर कलाई एक साथ हो गया है, क्या होगा? पर कलाई की जाती है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी, विकिरण के द्वारा।
विकिरण इसका सही उत्तर होगा। किस विधि से ऊष्मा हस्तांतरण को न्यूनतम करने के लिए थर्मस फ्लस्क की दीवारों पर कलाई की जाती है? तो विकिरण के द्वारा, रेडिएशन। अगला क्वेश्चन, किसी पदार्थ के एकांक द्रव्यमान का ताप 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने में लगी ऊष्मा क्या होगा इसमें? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, विशिष्ट ऊष्मा। किसी पदार्थ के एकांक द्रव्यमान का ताप 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने में जो ऊष्मा लगी है उसे विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। अगला क्वेश्चन 104 नंबर, निम्नलिखित में से किसमें सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा मान होती है? सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा मान, इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, जल में। जल में जो है वो सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा मान होती है पानी में। अगला क्वेश्चन, दाब बढ़ाने से किसी द्रव पर क्वथनांक क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, क्या होगा? बढ़ेगा। दाब बढ़ाने से किसी द्रव का क्वथनांक जो है वो बढ़ेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में क्वथनांक पे बात हुआ है, तो क्वथनांक क्या होगा? बढ़ जाएगा, मतलब बॉइलिंग पॉइंट। और ये जो पिछला क्वेश्चन था, यहाँ पे पिछला क्वेश्चन हम लोग जो अभी डिस्कस किए थे उसमें हम लोग मेल्टिंग पॉइंट के बारे में डिस्कस किए थे, गलनांक के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 106 नंबर, अब द्रवों को मिलाने से गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, क्या होता है? घटता है। अब द्रवों को मिलाने पर गलनांक पर जो है वह घट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वाष्पीकरण की दर निर्भर नहीं करती है, किस पे नहीं निर्भर करती है? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है, द्रव की संपूर्ण मात्रा पर। वाष्पीकरण की दर निर्भर नहीं करती है द्रव की संपूर्ण मात्रा पे। ये सब डायरेक्टली एग्जाम के क्वेश्चन है, इसको आप लोग डायरेक्टली इसको याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, किसी निश्चित द्रव के लिए वाष्प की दर निर्भर करती है। इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी कारकों पर। क्या क्या है उपयुक्त? द्रव के ताप पर, वायु के ताप पर और द्रव की खुली सतह के क्षेत्रफल पर। किसी निश्चित द्रव के लिए वाष्पन की दर निर्भर करती है द्रव के ताप पर, वायु के ताप पर और द्रव की खुली सतह के क्षेत्रफल पर। अगला क्वेश्चन है, जल का क्वथनांक किस पे निर्भर करता है? इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, जल की खुली सतह के ऊपर के दाब पर निर्भर करता है। जल का जो है क्वथनांक जो है मतलब बॉइलिंग पॉइंट, जल का क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट जो है जल की खुली सतह के ऊपर के दाब पर निर्भर करता है।
अगला क्वेश्चन, और ये हमारा आज का है लास्ट क्वेश्चन, ताकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसको हम लोग यहीं तक रखेंगे। तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती है क्योंकि, इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, वाष्पीकरण की दर तेज होती है। तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती है क्योंकि वाष्पीकरण की दर तेज होती है। और आज का हमारा यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन यही था, वीडियो काफ़ी वरना लंबा हो जाता। चलिए हम लोग का part- 02 यहाँ पे कंप्लीट होता है और इसको हम लोग 200 प्लस MCQ question को जो है हम लोग इसको 4 part में टोटल कवर करेंगे। 4 part में part- 02 हमारा हो गया और part- 3 part- 4 हम लोग इसको नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। तो PDF के लिए वीडियो की जो डिस्क्रिप्शन के नीचे जो लिंक दे दिया गया है आप वहां से जाइए और डाउनलोड कर लीजिए। और हमारा Whatsapp group है, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल है MG Manish Guru करके, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। और Facebook page है MG Manish Guru करके, किसी भी PDF या अपडेट के लिए आप इसको लाइक कर लीजिए। आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, Railway, SSC, BPSC, JPSC, Bihar SI, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए single day exam, one day exam, MCQ based, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो हमसे जुड़िए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।